हेलो गाइज वेलकेम टू माई चैनल कैसे हो आप सब आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे आज की इस वीडियो में मैं शियर करूंगी कुछ टिप्स और ट्रिक्स की कैसे आप स्वेट प्रूफ पार्टे मेकप कर सकते हैं दूरिंग इस समर और मांसून सो वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले में गुडवाइब का टोनर यूज करूंगी यह टोनर एक पोर टाइटनिंग टोनर है इसको मैं अच्छे से पूरे फेस पे स्प्री करने के बाद एक स्पन से डैप डैप करके पूरे फेस में ब्लेंड कर दूंगी और यह एक अपन पूर से देरी देरी क्लोज होने लग जाते हैं इसके बाद मैं नीविया के लिप बाम से अपनी लिप्स को मोस्चराइज कर लूँगी ने मैं अरोमा मैजिक की अंडर आई क्रीम लगाऊंगी और इसको अच्छे से मैं मसाज कर लूँगी और यह एक जेल बेस क्रीम है इसके बाद मैं आई ब्रोज बना लूँगी और आई ब्रोज के लिए मैं मुजिक फ्लावर का जेल आई लाइनर यूज करूँगी और इससे मैं अपने जिस्ट गैप्स को फिल कर लूँगी और एक अच्छे सी शेप देदूगी आई ब्रोज को आई ब्रोज को शेप देने के लिए मैं कंसीलर से क्लीन कर लूँगी और यह कंसीलर ओल्मूस्ट मेरे स्किन टोन से मैच करता कंसीलर है सिम कंसीलर के साथ ही मैं अपने आई लेर को भी प्राइम कर लूँगी और इसे मैं सेट कर लूँगी एक लोज पाउडर से आज मैं सिफ आई लाइनर ही यूज करूँगी और आई लाइनर के लिए मैं लेकमे का इंस्टा आई लाइनर यूज करूँगी यह एक वाटर रेजिस्टेंट आई लाइनर है आई लाइनर है आप चाहो तो मस्कारा लगा कर अपने आई मेकप को यहीं पर खतम कर सकते हैं बट आज मैं फॉल्स अप्लाई करूँगी इसके बाद मैं लेक्टो केलमाइन और बैलनसिंग लोशन लगाऊंगी और यह बहुत ही अच्छा लोशन है आपके ओईल को कंट्रोल करता है इसके बाद मैं लेक्ट में का ब्लर परफेक्टिंग प्राइमर लगाऊंगी यह प्राइमर मेरे ओपन पोर्स को ब्लर आउट करेगा और साथ के साथ मेरे स्किन को स्मूध करेगा और गाइज यह बहुत ही अच्छा प्राइमर है अगर आप लेना चाहते हैं इसको हाइले रिकमेंड करूंगी इसके बाद मैं फाउंडेशन के लिए मेबलीन का सुपर स्टीफ फाउंडेशन यूज़ करूंगी और यह फाउंडेशन भी अल्मोस्त मेरे स्किन टून से मैच करता है और यह मेडियम टू फुल कवरेज देता है झाल झाल कंसेलर को सेट करने के लिए मैं एक लूस पाउंडर यूज़ करूंगी इसके बाद मैं फेस को ब्रोंज करने के लिए शिवाना का ब्रोंजर यूज़ करूंगी और जितना सब हो आप पाउडर प्रोड़क्ट यूज़ कीजिए क्रिम प्रोड़क्ट्स को आप इस टाइम आप अवोइड कीजिए एक स्मॉल ब्रश से मैं अपनी नोज को भी ब्रोंज कर लूँगी और इसके बाद जो मैंने अंडर आइक यू पर एक्स पाउडर लगा था उसको मैं अच्छे से रिमॉफ कर लूँगी इसके बाद में लवर लेश लाइन पिर सीन ब्राओन कलर ही अपलाई कर लूँगी इसके बाद मैं मसकारे यूज करूं गी मसकारे के लिए मेबलिनκα हैपर अलकल मसकारा लोजबाar यह एक वाटर प्रूफ मजड़ा है बहुत इंच्छा मसकारा है इसके बाद मैं मेबलिन का fit me blusher यूज़ करूंगे यह कोरल शेड है यह मैट ब्लश नहीं है इसमें हलका सा शीन है और हाइलाइटर के लिए में शिवाना शिमर ब्रिक यूज़ करूंगे इस इस में वन फ्माइ फेवरेट हाइलाइटर बहुत ही पिग्मेंटेड हाइलाइटर है इस हाइलाइटर से मैं पूरे फेस को अपने हाइलाइट कर लोंगे इसके बाद मैं फेस को सेट करने के लिए मेरे डियाइवाई फेस सेटिंग स्प्री यूज़ करूंगी और लिप्सिक के लिए मैं एन्वाइब का लिप क्रियों यूज़ करूंगी तो गाइज यह है मेरा फिनिश लूक आई होप कि आपको यह लूक अच्छा लगा होगा यह वीडियो अगर थोड़ा सा भी आपके लिए हल्फुल रहा हो तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब कीजिए मेरे वीडियो को लाइक कीजिए आप सब के सपोर्ट के मुझे बह थैंक यू गाइस थैंक यू फोचिंग में वीडियो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तिल देन बाइबाइ टेक केर